कंपटीशन की बात हो और खेती किसानी का जिक्र ना हो, विशेष रूप से उस देश में जहां अर्थव्यवस्था में खेती किसानी की भूमिका बहुत बड़ी होती हो। नमस्ते, मैं हूं हितेंद्र और आप देख रहे हैं जोग्राफिया। चलिए अपना कंपटीशन मजबूत करने की कोशिश करते हैं और खेती किसानी से अमूमन रिपीट होने वाले प्रश्नों पर एक नजर डाल लेते हैं। वो कौन से प्रश्न होते हैं और कौन सी चीजें होती हैं। और यहां हम थोड़ा सा बात करेंगे आ, खेती किसानी पर, रबी के ऊपर। क्या कहा जाता है? उन्हालू भी इसको कहा जाता है। उन्हालू, उन्हालू का मतलब उन्हाला या उन्हाला मतलब गर्मी की ऋतु। और थोड़ा सा ध्यान रखने की जरूरत क्या है, जो सर्दी की शुरुआत से गर्मी की शुरुआत तक जिस फसल का चक्र होता हो उसे रबी या फिर उन्हालू के नाम से जाना जाता है। अक्टूबर नवंबर में इसको बोया जाता है, मार्च अप्रैल में इसको काटा जाता है। मार्च अप्रैल में क्यों? गर्मी की शुरुआत होती है। उन्हालू इसलिए ताकि उन्हाले में यानी गर्मी में आप इसको खा सकें। आप फटाफट रिकॉल करने की कोशिश कीजिए कि गर्मी के दौरान आप क्या, कौन सी चीजों को खाते हैं। ये देखिए, अनाज की बात करें, गेहूं और जौ, गेहूं की रोटी और जौ की राबड़ी, शानदार सा भोजन होता है जो आपके शरीर को तरावट देता है, थोड़ी ठंडक देता है गर्मी की ऋतु में। तो ध्यान रखेंगे, रबी का अनाज कौन सा? गेहूं और जौ। उसके बाद में दलहन कौन सा? चना, मसूर, मटर और सेम। अब यहां दो चीजें और हैं, एक बात और है जिसकी वजह से आप रिकॉल कर सकते हैं अपने प्रश्न को। रबी, उन्हाला, गर्मी की ऋतु, और यहां आप खाते हैं जौ की धानी, भुने हुए जौ जिसको धानी के नाम से जाना जाता है, और जौ का सत्तू, और एक भुने हुए भूंगड़े चने। ये ध्यान रखेंगे, गर्मी की ऋतु, उन्हाला और रबी की फसलें, ये ध्यान रखने की कोशिश कर लेंगे। और उसके बाद आपके सामने होता है तिलहन फसलें। तिलहन कौन सा है? सरसों, राई, अलसी, तारामीरा और सूरजमुखी, ये रबी का तिलहन होता है। और साथ में मसाला फसलें कौन सी? धनिया, जीरा, मेथी और मिर्च। इस वर्गीकरण के साथ यदि हम रबी की फसलों को तैयार करेंगे, निश्चित तौर पर आप देखेंगे कि हाँ, रिपीट होते हुए प्रश्न आपको मिलेंगे और आप उनको सही कर पाएंगे। इसी के साथ हम लोग थोड़ी सी बात कर लें खरीफ की फसलों की। क्या कहा जाता है? शालू। और हम लोग देशी लोग आ, सर्दी की ऋतु को शाले के नाम से जानते हैं, शाला, सियाला या शालू। तो अवधि कब होती है? जून जुलाई में इसको बोया जाता है और दोस्तों सितंबर अक्टूबर में इसको काटा जाता है। सितंबर अक्टूबर यानी एक तरह से सर्दी की शुरुआत, सर्दियां दस्तक देने लगती हैं। अभी अक्टूबर चल रहा है और सर्दी थोड़ी थोड़ी दस्तक देने वाली है। इस दौरान इसको काटा जाता है। क्यों काटा जाता है? ताकि आप सर्दी के मौसम की आवश्यकताओं के अनुरूप भोजन को प्राप्त कर सकें। अब फटाफट नजर डालिए सर्दी के दौरान कौन सा भोजन आप लोग करते हैं, और आपको नजर आता है सबसे शानदार सा भोजन बाजरा।
सर्दी में होती है गर्मी की, और वो आपको देता है बाजरा। इसलिए खरीफ की फसल है, ध्यान रखेंगे। साथ में थोड़ा सा ध्यान रख लें चावल का, ज्वार का और मक्के का। और मक्के की रोटी दक्षिणी राजस्थान में विशेष रूप से जहां मक्का ज्यादा होता है, पश्चिमी राजस्थान में, उत्तरी राजस्थान में जहां लोग ज्यादातर बाजरे को पसंद करते हैं सर्दी की ऋतु में, ठीक उसी तरह से दक्षिणी राजस्थान में बाजरे का सब्स्टिट्यूट होता है मक्का, खरीफ की फसल। और इसी के साथ दलहन को भी याद कर लीजिए, अरहर, उड़द, मूंग, मोठ और चंवला, ये खरीफ की फसलें हैं। इसी वर्गीकरण के साथ आप इसको तैयार करने की कोशिश करेंगे। और साथ में हम बात कर ले तिलहन फसलों की, मूंगफली है, अरंडी है, तिल है और साथ में सोयाबीन। दो को अंडरलाइन करता हूं, एक मूंगफली को, एक तिल को। सर्दी में सर्दी भगाने के लिए गरम गरम मूंगफलियां आपने खूब खाई हैं और तिल के लड्डू, उस स्वाद का कहना ही क्या। याद रखेंगे खरीफ की फसलें हैं, सर्दी के दौरान खाते हैं और सर्दी के दौरान कब खा पाएंगे? जब सर्दी की शुरुआत में इनको काटा जाएगा, इसलिए इनको शालू कहा जाता है। ध्यान रखेंगे काटने से संबंध है। आ, रबी की फसलों को गर्मी की शुरुआत में काटते हैं इसलिए उन्हालू, खरीफ की फसलों को सर्दी की शुरुआत में काटते हैं इसलिए शालू, ये ध्यान रखेंगे। और आप थोड़ा सा गौर कर लीजिए कपास पर, गन्ना पर और ग्वार पर, ये भी खरीफ की अन्य और शानदार सी फसलें होती हैं। उसके बाद हम थोड़ी सी बात करेंगे जायद की फसलों की। गर्मी की ऋतु होती है मार्च से जून, और एक खास फिनोमिना हमारे यहाँ उभरता है वातावरण में और मिट्टी में, दोनों में नमी की कमी, और नमी की कमी का सीधा ताल्लुक होता है आ, फसल के उगने या ना उगने से। इसलिए इस नमी को बरकरार जहां पर रखा जा सकता है, मतलब जहां ज्यादा भरपूर मात्रा में पानी होता है, उन इलाकों में ये जायद की फसलें ली जाती हैं। क्यों ली जाती हैं? ताकि गर्मी की आवश्यकताओं के अनुरूप आपके शरीर में पानी, पानी की आपूर्ति को सुचारू रूप से रखा जा सके। सुचारू रूप से पानी की आपूर्ति को कौन रखता है? खरबूजा रखता है, तरबूज रखता है, ककड़ी रखती है और कुछ सब्जियां रखती हैं। इसलिए जायद की फसलें होती हैं ये वाली। इसको ध्यान रख लेंगे, अवधि का ध्यान रखेंगे मार्च से जून। ये हुई पढ़ाई की बात। अब थोड़ी सी काम की बात और जोग्राफिया के बैनर पर ऑफलाइन और ऑनलाइन बैचेज की शुरुआत हो रही है 16 अक्टूबर से। ये एक सूचना है और इस सूचना की अग्रिम कड़ी ये है। इस दौरान यदि आप दशहरा तक, ये दशहरा ऑफर है, यहां तक आप यदि रजिस्ट्रेशन करवाते हैं ऑफलाइन बैच के लिए एक हजार रुपयों में और ऑनलाइन बैच के लिए पांच सौ रुपयों में, तो आपको एक प्यारी सी छूट मिलने वाली है। वो कौन सी है? जो ऑफलाइन का बैच, जो कोचिंग फीस आपको इक्कीस हजार रुपए में जो क्लासेस मिलने वाली थी, वो आपको मिलती है मात्र पंद्रह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में। और जो ऑनलाइन का बैच आपको पंद्रह हजार रुपयों में खरीदना था, वो आप खरीद पाते हैं छह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपयों में। एक और सौगात, ऑफलाइन और एडमिशन लेने वाले बच्चों को ऑनलाइन बिल्कुल फ्री दिया जाएगा, ऑनलाइन का कोर्स बिल्कुल फ्री। ये एक शानदार सी सौगात है। और इसके साथ आपसे एक गुजारिश, गुजारिश पे अमल करना है, चाहे तो मैं हाथ जोड़ता हूं, निवेदन करता हूं, और वो गुजारिश क्या है, आप प्ले स्टोर पर जोग्राफिया को डाउनलोड कीजिए और साथ में यूट्यूब पर इसको सब्सक्राइब कीजिए। फिर एक वो वाली भाषा जो आजकल हर यूट्यूबर करता है, वो भी एक प्यारा सा निवेदन, इसको सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिए, ताकि हमारा और आपका ये ताना बुना बुन चलता रहे। नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। तो हम फिर मिलेंगे बहुत जल्द। धन्यवाद।